Back to my channel. Bihar में जो प्रधान शिक्षक की भर्ती के लिए परीक्षा होने वाला था 22 को, उसको स्थगित कर दिया गया है। तो उसको पटना उच्च न्यायालय का जो आदेश आया है, उस आदेश के कारण इसको स्थगित किया गया है। आप देख सकते हैं विज्ञापन संख्या दिया गया है। प्राथमिक विद्यालयों में प्रधान शिक्षक के पद पर नियुक्ति हेतु प्रतियोगिता परीक्षा को स्थगित रखने के संबंध में। उपर्युक्त विषयक प्रासंगिक पत्र के क्रम में सूचित करना है कि माननीय उच्च न्यायालय पटना क्या में दायर यहाँ पे वो दिया गया है सी डब्ल्यू जे सी संख्या अब्दुल बाकी अंसारी एवं अन्य बनाम राज्य सरकार एवं अन्य में दिनांक बारह बारह दो हज़ार बाईस को पारित आदेश के आलोक में आपके विभागीय पत्रांक तेरह सौ संतावन दिनांक चार दो दो हज़ार बाईस द्वारा अधियाचित पद पर नियुक्ति के लिए परीक्षा आयोजित करने की कार्रवाई को स्थगित किया जाना है। उल्लेखनीय है कि आपके पत्र के आलोक में बिहार लोक सेवा आयोग द्वारा प्रधान शिक्षक की नियुक्ति के लिए विज्ञापन संख्या दिया गया है के तहत परीक्षा हेतु दिनांक 22 बारह 2022 को तिथि निर्धारित है। अतः अनुरोध है कि उक्त परीक्षा का आयोजन तत्काल स्थगित करने हेतु अपेक्षित कार्रवाई की जाए। तो ये दीपक कुमार से अपर मुख्य सचिव, इन्होंने सेवा में प्रधान सचिव सामान्य प्रशासन विभाग को ये पत्र लिखा है, जिसमें बताया गया है कि वही माननीय उच्च न्यायालय पटना का जो आदेश है हाईकोर्ट का, उसकी वजह से इस परीक्षा को स्थगित किया जाता है। आज ही के डेट में सोलह बारह दो हज़ार बाईस के डेट में जो है पत्र जारी हुआ। तो चलिए फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मैं मिलूंगी फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।